हेलो दोस्तों, free online teaching 1 में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम इस वीडियो में कक्षा 11 विषय हिंदी माह अगस्त masik mulyankan का पेपर सॉल्व करने वाले हैं। यहाँ पर ये आपको कुल 20 मार्क्स में पूछा गया है, इसलिए आपको अच्छे से व्यवस्थित तरीके से इसको आपको अच्छे से लिखना है। तो आइए यहाँ पर हम इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर प्रश्न क्रमांक 1 है, सही विकल्प चुनिए। तो यहाँ पर का नंबर का प्रश्न है कि नमक के बोरों में भरी गाड़ियाँ किसकी थी। तो यहाँ पर इसका जो आंसर हो जाएगा पहले नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा पंडित अलोपीदीन। इसके बाद खा नंबर का प्रश्न है कि कबीर ने ईश्वर की सत्ता मानी है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा यहाँ पर पहले नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, सत्ता माना है, एक को माना है। इसके बाद प्रश्न क्रमांक 2 है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो यहाँ पर का नंबर का प्रश्न है कि कबीर भक्ति काल की खालिस्तान धारा के कवि हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ज्ञान श्रेयी निर्गुण शाखा। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं ज्ञान श्रेयी निर्गुण शाखा, निर्गुण शाखा धारा के कवि हैं। तो ये आपके का नंबर के प्रश्न का आंसर हो जाएगा। इसके बाद जो यहाँ पर घा नंबर में दिया गया है कि दुनिया सोती थी पर दुनिया की खालिस्तान जागती थी, तो इसका जो आंसर हो जाएगा यहाँ पर जीव हो जाएगा। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जीव हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर प्रश्न क्रमांक 3 है, सत्य असत्य लिखिए। तो यहाँ पर का नंबर का प्रश्न है कि धर्म ने धन को पैरों तले कुचल डाला। तो इसका जो आंसर हो जाएगा यह क्या हो जाएगा, सत्य हो जाएगा, क्योंकि जो धर्म है धन को पैरों तले कुचल डाला है, यह क्या हो जाएगा, सत्य हो जाएगा इसका आंसर। इसके बाद खा नंबर का प्रश्न है कि आडंबर रचने, रचने वाला या रचाने वालों को ईश्वर के वास्तविक स्वरूप के दर्शन नहीं होते, ये भी क्या है, सत्य है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सत्य हो जाएगा। तो यहाँ पर इस चैनल पर आपको सभी विषयों के पेपर जल्द से जल्द उपलब्ध करा दिए जाएंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसके बाद यहाँ पर हम प्रश्न क्रमांक 4 को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर प्रश्न क्रमांक 4 है कि एक वाक्य में उत्तर लिखिए। यहाँ पर का नंबर का प्रश्न है कि बंसीधर ने किससे बैर मोल लिया था। तो जो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा कि बंसीधर ने जो है धन से बैर मोल लिया था। इसके बाद खा नंबर का प्रश्न है कि मानव शरीर का निर्माण किन पंच तत्वों से हुआ है। तो यहाँ पर जो पंच तत्व हैं पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि और आकाश, इन तत्वों से क्या हुआ है, शरीर का निर्माण हुआ है। तो यहाँ पर हम का और खा के एक साथ दोनों के आंसर देखने वाले हैं। तो इस प्रकार से आपके प्रश्न क्रमांक 4 के का नंबर के प्रश्न का आंसर हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक, खा नंबर का प्रश्न का आंसर हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक। तो इस प्रकार से आप वीडियो को रोककर या फिर आप स्क्रीनशॉट लेकर इस प्रश्न के उत्तर को आप नोट कर सकते हैं।
इसके बाद यहाँ पर जो आपको प्रश्न क्रमांक तीन दिया गया है, यहाँ पर क्या होना चाहिए था, प्रश्न क्रमांक पाँच होना चाहिए था, क्योंकि यहाँ पर प्रश्न क्रमांक चार के बाद यहाँ पर पाँच आएगा, फिर छः सात, इस प्रकार से आठ। तो यहाँ पर इसकी जगह आप क्या लिख सकते हैं, प्रश्न क्रमांक पाँच लिख सकते हैं, या फिर आप प्रश्न क्रमांक तीन ही लिखा रहने दें, कोई बात नहीं है। यहाँ पर तो यहाँ पर प्रश्न क्रमांक तीन है कि कबीर ने अपने को दीवाना क्यों कहा है, तो हम इसका आंसर देखने वाले हैं। तो यहाँ पर आपके प्रश्न क्रमांक तीन का आंसर हो जाएगा, यहाँ से लेकर आप यहाँ तक लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप वीडियो को रोककर इस प्रश्न के उत्तर को आप अच्छे से नोट कर सकते हैं। इसके बाद जो अगला प्रश्न है, प्रश्न क्रमांक चार कि नमक का दरोगा कहानी का कौन सा पात्र आपको सर्वाधिक प्रभावित करता है और क्यों। तो हम इस प्रश्न का उत्तर देखते हैं। तो ये आपका आंसर हो जाएगा प्रश्न क्रमांक चार का कि नमक का दरोगा कहानी का मुख्य पात्र बंसीधर हमें प्रभावित करता है। बंसीधर एक ईमानदार, दृढ़ निश्चयी, कर्मठ तथा कर्तव्यपरायण व्यक्ति है। तो इस प्रकार से आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख लेना है। इसके बाद जो अगला प्रश्न है, प्रश्न क्रमांक पाँच कि निम्नलिखित पद्यांश की संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या लिखी। यहाँ पर आपको एक पद्यांश दिया गया है, इसकी आपको संदर्भ प्रसंग और व्याख्या लिखना है। तो हम इसकी संदर्भ प्रसंग व्याख्या देखते हैं। तो यहाँ पर ये आपके प्रश्न क्रमांक पाँच का आंसर हो जाएगा। यहाँ पर चाहें तो आप प्रश्न क्रमांक सात भी लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन में मिसप्रिंट हो गया है। यहाँ पर उन्होंने पाँच की जगह यहाँ पर सात की जगह क्या लिख दिया है, प्रश्न क्रमांक पाँच लिख दिया है। तो यहाँ पर ये प्रसंग हो जाएगा यहाँ से लेकर यहाँ तक। इसके बाद ये आपकी क्या हो जाएगी, व्याख्या हो जाएगी। तो आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख लेना है। तो इस प्रकार से आप वीडियो को रोककर इस संदर्भ प्रसंग व्याख्या को आप अच्छे से नोट कर सकते हैं। इसके बाद जो लास्ट क्वेश्चन है, प्रश्न क्रमांक छः, कबीर का जीवन परिचय निम्न बिंदुओं के आधार पर लिखिए। का नंबर का है कि दो रचना है, खा नंबर में भाव पक्ष और कला पक्ष लिखना है और गा में साहित्य में स्थान। तो हम इसका आंसर देखने वाले हैं। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको दो रचनाएं लिखनी है। यहाँ पर क्या हो जाएंगी, शब्द और साखी भाव पक्ष में आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक लिखना है। इसके बाद कला पक्ष में आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक, फिर इसके बाद साहित्य में स्थान आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक लिखना है। तो इस प्रकार से इन सभी प्रश्नों के उत्तर को आपको अच्छे से व्यवस्थित तरीके से नोट कर लेना है। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।